Hello everyone, स्वागत है आपका हमारे YouTube चैनल physics.com पर और आज हम लोग बात करने जा रहे हैं Electric field due to a charge ring अगर कोई charge ring है जिस पर कोई charge क्यों है तो उससे x distance दूरी पर अगर कोई point P है तो उस पर हमें electric field की intensity बतानी है कि कितना electric field है तो यह question जो है usually पूछा जाता है और यह आपको आना चाहिए क्योंकि काफी important question है तो देखिए इसमें करते हैं मान लीजिए एक ring है हम पे capital R radius की और इस ring यह जो ring है इस ring पर हमने पूरे में charge Q जो है वो equally distribute कर रखा है uniformly distribute कर रहा है वो plus charge Q तो कोई भी अगर मैं छोटा सा इसका element लेता हूँ DQ तो वो छोटा सा element DL length का element है तो वैसे अगर इसकी radius R है तो इसकी पूरे के circumference होगा वो 2 pi R होगा कितना होगा 2 pi R हो जाएगा इसका circumference लेकिन हमें क्या करना है हमें इसकी पूरे radius को नहीं देख रहे है अभी पूरी circumference को नहीं देख रहे है हम मानते है उसमें छोटा सा element है DL यहाँ पर हमने छोटा सा element है DL मान लिया और उस DL element में कितना charge होगा obvious बात है DQ charge होगा यह पूरा Q तो नहीं हो सकता है क्योंकि हमने uniformly distribute कर रहे है तो थोड़ा सा charge होगा DQ उस छोटे सा element DL में तो अब देखिए क्या करते हैं कि इसमें हमने charge मान लिया DQ है तो इस R distance पर एक point P है जिस पर मैं electric field की intensity बतानी है तो वो electric field की intensity क्या होगी तो वो intensity हो के कारण electric field intensity में पता है अगर कोई point एक charge रखा है ठीक है Q और इस charge Q के कारण इससे R distance पर अगर मुझे electric field की intensity बतानी है तो मैं निकाल सकता हूँ वो उसके लिए जो formula है वो मुझे आना चाहिए तो ठीक है उसके लिए जो formula होता है वो क्या होता है अबना वो होता है E is equal to 1 upon 4 5 epsilon naught Q upon R square क्या formula होता है उसके लिए Q upon R square यह आला formula तो यह formula हमने लगाया इस DQ charge के लिए तो DQ charge के लिए जब मैं लगाता हूँ तो मुझे electric field मिलता है DE यह electric field मिलता है इस direction में आता हुआ और क्या मिलता है formula formula मिलता है मिलको यह E DE is equal to 1 upon 4 pi epsilon naught Q upon R square small r square ठीक है तो यहां तक हो गया अब इसके बाद देखते हैं अगर यह जो है यह DE होगा है यह हमनी first equation बन गी ठीक है first equation बना दिया अब क्या है charge density देखता हूँ मैं अगर मैंने इसको पूरा plus charge Q दिया है ठीक है और इसका जो circumference है वो उसकी जो total length है वो L है जो की 2 pi R होगी है अगर यह circumference है इसको मैं खोल द दूँ तो यह ऐसे करके length बन जाएगी और वो length और circumference बात देखे इसको मैं L कह दूँ और वो L किसके बरावर होगी 2 pi R के बरावर होगी ठीक है यह बात क्लियर है आपको अब इसके बाद देखने क्या करता है तो हमने मान लिया जो charge density होगी linear charge density line charge density जो होगी वो lambda is equal to Q upon L हो या इस छोटे से element DL के लिए निकालूं बात तो यह गी है तो मैं इस lambda को क्या कह सकता हूँ DQ upon DL भी कह सकता हूँ और DQ upon DL जो होगा वो DQ upon DL यहाँ पे जो लिख रहा हूँ मैं वो Q upon 2 pi R के भी बराबर होगा तो यहाँ से मैं DQ की value निकाल सकता हूँ तो मैंने DQ की value निकाल दी DL गो उस सेड ले गया तो DQ की value है मेरे पास यह आगई DQ बराबर क्या गया Q upon DL upon 2 pi R तो यहाँ तक clear है आपको जहाँ तक कोशिश कर रहा हूँ मैं बताने की clear होगा ठीक है तो यह second equation बन गी अपनी उसके बाद क्या करा मैंने जो first equation थी उसमें इस DQ की value पुट कर दी तो DQ जो था उसकी value मिल गी 1 upon 4 pi epsilon 0 Q upon 2 pi R DL upon R square यह equation मिल गी अब इस diagram से मैं चीज़ देख सकता हूँ देखिए इस figure को समझिए अगर यह DQ element है जो की इस point P पर इस DQ element की वैसे मैंने electric field की intensity बता दी आपको और अगर यह theta angle बना रहा है तो अगर मैं फिर से एक दूसरा element इतनी length का DL length का यहाँ पर लेलू जिसके charge DQ हो ठीक है उसके कारण electric field की intensity निकालू तो वो इस point P पर तो वो भी same आईगी क्योंकि charge तो same है और distance भी same होगी अगर theta angle है तो ठीक है और electric field कहां जा रहा होगा यहाँ पर जा रहा होगा symmetry से दोनों side वो theta angle ही बना रहा होगा इस side भी theta angle ही बना रहा होगा तो अब देखें क्या होता है यह जो DE है इसको मैं दो components में तोल लेता हूँ क्योंकि symmetry से अगर यहाँ पर theta है तो यहाँ पर theta है यहाँ पर angle theta है तो यहां पर भी angle क्या होगा theta बनेगा symmetry से अब क्या है इसको मैं दो components में टोल लिता हूँ D,E cos theta और D,E sin theta में तो इस component को मैंने टोल लिया इस वाले component को D,E cos theta और D,E sin theta में तो D,E cos theta इस side जाएगा D,E sin theta इस side जाएगा इस side ठीक है अब क्या है कि similarly यह वाला जो component था DE इसको अगर मैं तोडता हूँ दो angles में तो यह theta angle है अगर तो यह इसका DE जो होगा DE cos theta वो inside जाएगा और DE sin theta inside जाएगा अब क्या होगा देखे इस वाले का जो DE sin theta था वो inside जा रहा है और इस वाले का जो DE sin theta यह वो inside जा रहा है तो यह actual में दूसरे को क्या कर रहे है cancel out कर दे रहे है तो यह दोनो cancel out हो जाएंगे यानि कि vertical direction में कोई भी electric field component ही नहीं लेकिन इन दोनों का जो horizontal direction में electric field component है वो दोनों के हैं इस वाले का भी है और इस वाले का भी ही इस direction में मिल रहा है तो अगर मैं देखूँ जो net electric field मिल रहा है वो horizontal direction में ही मिल रहा है इसी direction में मिल रहा है ठीक है vertical वाले तो एक दूसरे को cancel out कर दे रहे हैं DE sin theta वाले तो एक दूसरे को cancel out कर दे रहे हैं तो सिर्फ DE cos theta के कारण ही resultant electric field होगा ठीक है तो अब क्या करा मैंने इसको evaluate करा देखने है क्या आता है देखिए D cos theta की cost theta की यहां से आप value निकाल सकते हैं किसी भी एक triangle से इस वाले triangle में अगर आप देखें तो जो cos theta है उसकी value होगी x upon r ठीक है तो आपको DE cos theta निकालना है DE की value आपको पता है आपने similar पूरी value रग दी लेकिन cos theta इस cos theta की value आपने यह रग दी जब आपने cos theta की value रग दी उसके बाद आपने इसको solve करा further ठीक है तो आपकी यह आली equation आगई है यह equation आगई ठीक है तो इस equation को आपने अपनी third equation मान लिया इस equation को आपने third equation मान लिया इसके बाद क्या इसके बाद आपने net electric field निकालना है DE' के कराण तो जो DE' है वो DE' कह है DE' DE' वो आपका DE cos theta है DE' का अगर आप integration करते पूरा तो आपको net electric field मिल जाएगा तो आपने यह जो पूरी value आई है यह ली पूरी value इसको रखा यहाँ पर रख दिया आपने जह आपने solve करा तो आपको सारी चीज़े देखें constant s में सारी चीज़े constantly आपने लेकिन जो DE' है वो ही vary कर रहा है तो DE' जो है यह इस चीज़ को अगर आप integrate करेंगे तो क्या हैगा इसको integrate जब आप करेंगे तो आपको मिलेगा 2 pi r इसको जब आप integrate करते हैं तो आपको क्या मिलेगा इसको integrate करने पर आपको मिलेगा 2 pi r ठीक है integration DL कर देंगे आप तो पूरी जो ring है उसका integration अगर DL कर दे छोटे से DL का integration कर दे ठीक है तो आपको 2 pi r ही मिलेगा तो 2 pi r की आपने values में रख दी और उसके बाद आपको जो equation मिलेगी वो equation आएगी 1 upon सुरी वो जो equation आएगी आपकी वो आएगी 1 upon 4 pi epsilon 0 q x upon r square r cube की form में आएगी सुरी माफ कीजेगा वो जो पूरी equation आएगी q x upon r qy की अब इस r की value क्या है इस r की value है पीछे अगर आप देखें तो वहाँ से आप देख सकते हैं इस r की जो value है वो है कि आपका इस triangle से आप देख सकते हैं वो इस triangle से आप देख सकते हैं इस वाले triangle से क्या है इस r की value निकाल लीजे ठीक है पाइथागोरा स्प्रम में लगा कर और आपको वो value पता लग जाएगी क्या है ठीक है तो यहाँ पर अपने यह formula लगा दिया आपको final equation क्या मिली बताएए जो final equation आपको मिली वो मिली आपको ये ये value रख दिया अपने r की तो आपको जो final equation मिली electric field due to a ring अब इसमें कुछ special cases है पहला special case है कि when x is equal to 0 यानि कि ring जो है माफ के जगा यह साफ नहीं बन रहा है ठीक है तो जो ring है उस ring के यह जो x था वो x कुछ ही नहीं वो x कुछ ही नहीं जो भी point charge है जिस पर हम अब उसके center पही रखा है अभी तो x 0 होगा radius R तो है capital R तो है लेकिन जो x था x distance पर थी न वो point पही तो वो point ही नहीं क्या है वो जो distance थी x वो ही नहीं यानि कि अगर हमें जो electric field निकाला है वो center पही निकाला है तो center पह electric field कितना होगा वो हम यहाँ पर अगर x रख दूमें तो देखिए यह x जो है उपर आ रहा है एक तो अगर x 0 रखूंगा तो यह पूरा term 0 हो जाएगा electric field कितना आ रहा है 0 यानि कि एक ring के center पर जो electric field होगा वो हमेशा क्या होगा? 0 होगा क्योंकि due to its symmetry जो ring होता है वो symmetry होती है और उसके कारण जो electric field लगेगा हाँ जगा से वो balance हो जाएगा और net electric field जो आएगा वो ring के center पर हमेशा 0 आता है ठीक है? अब दूसरा जो है अगर जो x है यह जो distance है यह बहुत ही जादा दूर हो तो अगर मान लिजे सबोज कीजे physically आपके पास कोई ring है और उसको आप बहुत दूर से दिखते हैं बहुत दूर से दिखते हैं काफी distance से दिखते हैं मान लिजे 20 मिटर दूर से दिखते हैं ठीक है? तो 20 मिटर दूर से वो ring आपको कितनी मड़ी दिखेगी? एक point की तरह दिखेगी? तो वो एक point charge की तरह behave करती है उसमें charge तो है लेकिन वो point charge की तरह behave करती है तो यह हमें फिर उसके लिए फिर से वही expression मिलती है जो हमें point charge के मिलती थी तो in this condition ring behave like a point charge तो यह आपकी derivation है और यह कुछ important cases है उसके आप कीजिए और hope यह वीडियो आपके लिए बहुत helpful रही होगी अगर आपको वीडियो अच्छी लगिया तो चैनल को ज़रू सस्क्राइब कीजएगा थैंक्स वोब वाचिंग